तू परमात्मा जग का आधार है, शिव ज्योति अलौकिक निराकार है। तू परमात्मा जग का आधार है, शिव ज्योति अलौकिक निराकार है। तू अजन्मा अजूनी स्वयं सार है, तू महाकाल ईश्वर ओंकार है।
ओम शांति। Roop Ek kartavya Anek कार्यक्रम में आप सभी आध्यात्मिक प्रेमियों का स्वागत है। भारत को विश्व का आध्यात्मिक गुरु भी कहा जाता है। भक्ति की शुरुआत भी भारत से ही हुई। पूरे विश्व का अगर भ्रमण करें तो सर्वाधिक भक्ति भी भारत में ही देखने को मिलती है। पूरे विश्व में ना जाने कितने शिव मंदिर हैं और भारत में तो अथाह हैं। भक्त लोग जाते हैं मंदिर में, पूजा करते हैं, भक्ति करते हैं और मन इच्छित फल प्राप्त करते हैं। तो आइए आज दर्शन करते हैं ऐसे ही कुछ मुख्य बारह ज्योतिर्लिंगम मंदिरों का और जानते हैं उनके पीछे का आध्यात्मिक रहस्य।
ओम शांति। आप सभी दर्शकों का स्वागत है और आप सभी को महाशिव जयंती की बहुत बहुत बधाइयाँ। हम सभी जानते हैं कि पूरे भारतवर्ष में विशेष इस समय पर निराकार परमात्मा शिव की पूजा अर्चना होती रहती है। पूरे देश में बारह स्थानों पर निराकार ज्योतिर्लिंग बनाए गए हैं और भक्तगण विशेष शिव जयंती पर उनके दर्शन करते हैं। तो आज हम आपके लिए लाए हैं द्वादश ज्योतिर्लिंग के दर्शन। इन सभी स्थानों के नाम अगर हम देखें तो उसमें हमें एक सिमिलैरिटी मिलती है। सभी के नाम ईश्वर या नाथ से अंत होते हैं, जो कि इस बात का सूचक है कि परमात्मा सभी आत्माओं के ईश्वर अर्थात नाथ हैं।
और इन सभी स्थानों पर कोई मूर्ति नहीं, लेकिन निराकार परमात्मा का ज्योतिर का लिंग है, जो कि ये साबित करते हैं कि परमात्मा वास्तव में ज्योतिर्बिंदु स्वरूप है, जिनका लिंग अर्थात चिन्ह बनाकर हम उनकी पूजा करते आए हैं। साथ ही साथ इन सभी स्थानों पर या तो कोई ना कोई नदी है या ये स्थान समुद्र के कंठे पर है। इन सभी बातों का आपस में बहुत गहरा संबंध है और इनके पीछे बहुत ही गहरे राज हैं, जिनके बारे में आइए आज विस्तार से हम जानकारी प्राप्त करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं सोमनाथ मंदिर के बारे में। सोमनाथ ये गुजरात में वेरावल में स्थित है और ऐसा माना जाता है कि ये सारे ही विश्व का सबसे पहला पूजा का स्थान अर्थात मंदिर है और पहला ज्योतिर्लिंगम है। इसके बारे में कहा जाता है कि दक्ष प्रजापति की 27 पुत्रियों का विवाह चंद्रमा अर्थात सोम से हुआ था, लेकिन उनको सबसे अधिक प्रिय थी रोहिणी। इसके कारण उनकी बाकी सभी पत्नियों ने अपने पिता दक्ष से जाकर के ये बात कही। दक्ष के बार-बार समझाने पर भी चंद्रमा का लगाव रोहिणी के प्रति नहीं टूटा, जिस कारण से दक्ष ने उन्हें श्रापित कर दिया कि जिस सुंदरता और चमक के कारण चंद्रमा को इतना अभिमान है, उसकी वो चमक, उसका वो तेज उससे छिन जाएगा। इस श्राप से ग्रसित होकर के सोम अर्थात चंद्र ने जाकर के समुद्र के तट पर बैठ कर के शिव की आराधना शुरू की, शिव का लिंग स्थापित किया और कठोर तपस्या जो उन्होंने रोहिणी के साथ मिलकर के की, उसके फलस्वरूप परमात्मा ने उन्हें दर्शन दिए और उनको फिर से उनकी, उनका तेज, उनकी चमक लौटाई। इस कारण से इस ज्योतिर्लिंग का नाम सोमनाथ पड़ा, अर्थात चंद्रमा के नाथ। और इसके बाद चंद्रमा अर्थात सोम को उन्होंने अपने मस्तक पर सुशोभित किया। इसके कारण से शिव को सोमेश्वर भी कहा जाता है। इसका एक और अर्थ भी है, सोम अर्थात अमृत। तो अमृत का पान करा करके हम सबको अमरता का वरदान देने वाले भी सोमनाथ कहलाते हैं। अगर हम इसका आध्यात्मिक रहस्य जानें तो हमें पता पड़ता है कि हम सब आत्माएँ सतयुग में सूर्यवंशी और उसके बाद त्रेता युग में चंद्रवंशी थी।
और द्वापर युग के आने से ही चंद्रवंशी आत्माएं देह अभिमान से श्रापित होकर के अपने गुणों को, अपनी शक्तियों को, अपने देवत्व को खो बैठती हैं। और कल्प के अंत में कलयुग के बाद परमात्मा फिर से अवतरित होकर के हम आत्माओं को यह ज्ञान का अमृत देते हैं, जिससे हम आत्माएं पुनः देह भान से छूट करके स्वयं को आत्मा निश्चित कर पाती हैं। और इस निश्चय से ही आत्मा पुनः अपने तेज को प्राप्त करके सूर्यवंशी और चंद्रवंशी बन पाती हैं। तो इसी कारण से सोमनाथ अर्थात हमें ज्ञान का अमृत देकर के फिर से हम आत्माओं को उज्जवल पवित्र बनाने वाले। दूसरा ज्योतिर्लिंगम है मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंगम, जो कि आंध्र प्रदेश के श्री सैलम पर्वत पर स्थित है। इसके बारे में कहा जाता है कि एक बार कार्तिकेय रुष्ट होकर के कैलाश पर्वत छोड़ करके अपने भक्तों के पास दक्षिण भारत में रहने के लिए चले आए। तो उनको मनाने के लिए शिव एवं पार्वती दोनों के दोनों उनके पास पहुंचे, लेकिन फिर भी कार्तिकेय नहीं माने और वहीं श्रीशैल पर्वत पर ही शिव और पार्वती इस ज्योतिर्लिंगम के रूप में स्थापित हो गए। इसी कारण से श्रीशैल पर्वत को दक्षिण भारत का कैलाश पर्वत भी कहा जाता है और यहाँ पे ये स्थान एक ज्योतिर्लिंगम के साथ साथ शक्तिपीठ के रूप में भी गाया जाता है। यदि हम इसके रहस्य को समझें तो यहाँ पे मल्लिका अर्थात पार्वती और अर्जुन अर्थात शिव के लिए कहा गया है। ये दोनों का ही इकट्ठा वास करना ये वर्तमान समय हम आत्माओं का परमात्मा की स्मृति में परमात्मा से कंबाइंड होने का यादगार है। वास्तव में हम आत्माएं ही अपने आप को भूल करके परमात्मा को भी विस्मृत कर देती हैं, जिसको दिखाया गया कि कार्तिकेय अपने माता पिता से रूठ गए अर्थात मुंह मोड़ लिया। इस अज्ञानता के कारण हम अपना मुंह मोड़ लेते हैं परमात्मा से, तब खुद परमात्मा हमारे पास आते हैं और हमें हमारी एवं स्वयं की पहचान देते हैं। इसका दूसरा अर्थ भी है, मालिक अर्थात नाथ ईश्वर और अर्जुन जिनको कि ज्ञान को अर्जन करने वाला दिखाया गया है। जब परमात्मा आकर के हम सब आत्माओं को ज्ञान देते हैं तो हम बन जाते हैं अर्जुन और ज्ञान देने वाले परमात्मा बन जाते हैं मालिक। इसलिए इस समय परमात्मा जो हमें ज्ञान दे रहे हैं उसी का प्रतीक है ये मल्लिकार्जुन मंदिर।
तीसरा मंदिर है उज्जैन, मध्य प्रदेश में शिप्रा नदी के तट पर स्थित महाकालेश्वर मंदिर। महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग बहुत ही विशेष है। इसको मुक्तिदाता के रूप में, काल पर विजय प्राप्त करने के रूप में इसको पूजा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि उज्जैन के राजा चंद्रसेन बहुत ही बड़े शिव भक्त थे। उनकी शिव भक्ति देख करके एक पाँच साल के छोटे बच्चे ने प्रेरणा ली और वो भी शिव की भक्ति में लग गया। परंतु उसको उसकी माँ और सभी लोगों ने बहुत रोका, प्रताड़ित भी किया और उसकी पूजा सामग्री और शिवलिंग को नष्ट कर दिया। लेकिन वो बच्चा तपस्या करता रहा और तपस्या करते करते मूर्छित हो गया। जब वो अपनी मूर्छित अवस्था से उठा तो देखता है कि जिस स्थान पर वो पूजा कर रहा था उस स्थान पर अपने आप ही एक बहुत भव्य शिवलिंग स्थापित हो चुका है और वहाँ पर एक मंदिर बन चुका है। यही मंदिर काल पर विजय प्राप्त करके विघ्नों पर जीत पाने का सूचक महाकालेश्वर है। काल अर्थात मृत्यु और महाकाल जो मृत्यु से भी ज़्यादा शक्तिशाली है, जो हमें मृत्यु पर भी विजय दिला सकता है, जो हमें मृत्यु के पंजे से भी छुड़ा सकता है। तो हम आत्माएं जब परमात्मा शिव से योग लगाती हैं, अपने अनादि स्वरूप को पहचानती हैं, तो हम आत्माएं इस जन्म मरण के चक्र से छूट करके, जिसको कहते हैं कि अपनी इच्छा से शरीर छोड़ना और अपनी इच्छा से शरीर धारण करना, इस कला को सीख पाती है। और ऐसी ही आत्माएं नई दुनिया सतयुग में प्रवेश कर पाती हैं। और राज्यों के द्वारा ये कला हमें सिखाने वाले हैं महाकालेश्वर स्वयं परमपिता परमात्मा, जो हमें ये ज्ञान देते हैं कि मैं आत्मा इस शरीर रूपी वस्त्र को धारण किए हुए हूँ। तो वस्त्र को छोड़ना मृत्यु नहीं, लेकिन ये तो नए वस्त्र को धारण करने के लिए एक कदम है। इस मंदिर पर भस्म आरती बहुत ही ज़्यादा प्रचलित है। भस्म जब इस शरीर का नाश हो जाता है तो केवल भस्म बचती है। तो अपने आप को पूरा का पूरा शिव पर स्वाहा अर्थात मन से समर्पित करके परमात्मा पर वो भस्म अर्पित करना, ये संपूर्ण समर्पणता का सूचक है, जो कि इस मंदिर के रहस्य के अंदर हमको ज्ञात होता है।
आइए चलते हैं एक बार फिर से मध्य प्रदेश के ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग की तरफ। ओम ये आत्मा और परमात्मा का सूचक है, इसीलिए सिख में भी, गुरुवाणी में भी परमात्मा को ओमकार कहा गया है। ये वास्तव में निराकार परमात्मा के प्रति हम सभी को जागृत कराता है, हम सभी को उनका परिचय देता है। ऐसा कहा जाता है कि देवासुर संग्राम के अंदर देवताओं को विजय प्राप्त कराने के लिए परमात्मा इस ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंगम के रूप में स्थापित हुए थे। तो एक और कथा के अंदर कहा जाता है कि विंध्याचल पर्वत और भी ऊंचाइयों को पाने के लिए तपस्या करता है परमात्मा शिव की, और तब परमात्मा शिव उसकी घोर तपस्या से प्रसन्न होकर के उसको सबसे ऊंचा जाने का वरदान देते हैं। अगर हम इन दोनों ही बातों को देखें तो इससे ये स्पष्ट होता है कि जब जब शक्ति की आवश्यकता हुई, जब जब ऊंचाई तक जाने की आवश्यकता हुई, जब जब विजय प्राप्त करने की आवश्यकता हुई, तब तब परमात्मा ने हम आत्माओं को शक्ति दी। तो ओमकारेश्वर निराकार परमात्मा और सर्वशक्तिवान परमात्मा, इन दोनों के बारे में ही हमको बताते हैं। तो इस ओमकारेश्वर से हम ये समझ पाते हैं कि परमात्मा वास्तव में ज्योतिर्बिंदु ओमकार रूप है। अगला शिवलिंग है झारखंड में स्थित वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग। ऐसा कहा जाता है कि एक बार रावण, जो कि परम शिव भक्त था, वो परमात्मा शिव को अपने साथ लंका ले जाने का आग्रह करता है। जिस आग्रह को परमात्मा स्वीकार नहीं करते तो रावण अहंकारवश पूरे पूरे कैलाश पर्वत को ही उठाने की चेष्टा करता है। उसके अहंकार को तोड़ने के लिए परमात्मा अपने एक अंगूठे से ही उस पर्वत को दबा देते हैं और वो पर्वत हिल भी नहीं पाता। तब रावण को अपने अहंकार का बोध होता है और वो नम्रता पूर्वक परमात्मा से आग्रह करता है कि परमात्मा उसके साथ लंका चलें। तब परमात्मा शिव अपने ही एक लिंग का निर्माण करके रावण को देते हैं और कहते हैं कि मैं तो नहीं, लेकिन ये लिंग तुम्हारे साथ चल सकता है। लेकिन उसकी एक शर्त भी रखते हैं कि अगर उस लिंग को बीच में कहीं भी ज़मीन पर रखा गया तो वो लिंग वहीं जम जाएगा और वहाँ से उसको हिलाना फिर असंभव हो जाएगा। इस शर्त को स्वीकार करके रावण उस लिंग को लेकर के लंका की ओर आगे बढ़ता है।
जहाँ एक ओर रावण बहुत प्रसन्न होता है तो वहीं दूसरी ओर देवताएं चिंतित, क्योंकि शिवलिंग का रावण के साथ लंका में जाने का अर्थ है कि रावण और लंका अजय हो जाएं, फिर उन्हें कोई भी परास्त नहीं कर सकता। और रावण के अजय होने से सृष्टि में पापाचार और दुराचार, भ्रष्टाचार, विकार ये चरम सीमा पर पहुंच जाएंगे। इसलिए देवताओं ने एक युक्ति रची। रास्ते में जब रावण को लघु शंका का संकल्प आया तो वहां देवता एक ग्वाले के रूप में पहुंचे और रावण से कहा कि वो शिवलिंग वो उन्हें हाथ में पकड़ा दे, जब तक थोड़ा सा रावण विश्राम करके लघु शंका का संकल्प अपना पूर्ण कर ले। जैसे ही रावण ने वो शिवलिंग उनके हाथ में दिया और कहा कि इसको धरती पर मत रखना, वैसे ही उस ग्वाले ने उस शिवलिंग को धरती पर रख दिया और वह लिंग वहीं पर स्थापित हो गया। जब रावण लौटा और देखा कि वो शिवलिंग वहां पर स्थापित हो चुका है तो उसने बहुत प्रयास किया कि वो शिवलिंग को पुनः उठा पाए, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। तो रावण ने एक एक करके अपने सारे सर काटने शुरू किए ताकि परमात्मा प्रसन्न हो, प्रकट हो और फिर से उनके साथ चलने के लिए प्रस्तुत हो। तो जब वो अपना अंतिम सर काटने लगा तो परमात्मा प्रसन्न होकर के वहां पे प्रस्तुत हुए और परमात्मा ने कहा कि क्योंकि ये शिवलिंग यहाँ स्थापित हो चुका है तो अब वो यहीं रहेंगे, लेकिन उन्होंने फिर से रावण को उनके दसों के दस शीश लौटा दिए, जिस कारण से ये शिवलिंग वैद्यनाथ अर्थात हर एक की पीड़ा हरने वाला, सभी का वैद्य की तरह से उनका उपचार करने वाला वैद्यनाथ कहलाया। वास्तव में ये कहानी और ये ज्योतिर्लिंग हमें यही बताता है कि परमात्मा आत्मा के ऊपर लगे गहरे से गहरे घाव, गहरे से गहरी विकार की चोट को भी भर देते हैं यदि हम सभी परमात्मा के ऊपर संपूर्ण समर्पित होते हैं। अगर हम परमात्मा की श्रीमत को पूरा का पूरा पालन करते हैं तो आत्मा के ऊपर लगी हुई काम, क्रोध, लोभ, मोह आदि अहंकार की बीमारियां, जिसका प्रतीक है रावण, परमात्मा हमें उन सभी बुराइयों से मुक्त करके फिर से आत्मा को कंचन बनाते हैं, फिर से आत्मा को निरोगी बनाते हैं। इसीलिए परमात्मा को सत्यम शिवम सुंदरम भी कहा जाता है। अगला मंदिर है महाराष्ट्र का स्थित भीमाशंकर ज्योतिर्लिंग।
ऐसा कहा जाता है कि रामायण काल में कुंभकर्ण, जिसका वध श्री राम और श्री लक्ष्मण ने किया था, उनका पुत्र होता है राक्षस भीम। जब उसे ये ज्ञात होता है कि उसके पिता की मृत्यु कैसे हुई और किसने की, तो वो विष्णु से बदला लेने के लिए घोर तपस्या करता है, ब्रह्मा जी को प्रसन्न करता है, उनसे अजय होने का और अथाह शक्ति प्राप्त करने का वरदान प्राप्त करके वो सबसे पहले सभी देवताओं पर आक्रमण करता है और देवताओं को पराजित करता है। उसके बाद वो वैकुंठ लोक में जाकर के श्री विष्णु को भी परास्त कर देता है और फिर वो पृथ्वी लोक में आकर के पृथ्वी लोक पर विजय प्राप्त करने का प्रयास करता है। इस प्रयास में एक शिव भक्त पर वो आक्रमण करता है और वो शिव भक्त जब शिव की भक्ति में लीन होता है तो वो उस लिंग को धराशाही करने का या उस लिंग को परास्त करने का प्रयास करता है। तभी उस लिंग से परमात्मा प्रकट होते हैं और युद्ध करके भीम को परास्त करके भीमा शंकर नाम से जाने जाते हैं। वास्तव में ये हम आत्माओं के ही एक प्रकार से परास्त होने का या विकारों से हार जाने का प्रतीक है और कैसे परमात्मा फिर से आकर के हमारी ही बुराइयों पर, हमारी ही कमजोरियों पर, हमारे ही विकारों पर हमें विजय प्राप्त कराते हैं, उस चीज़ के ही ऊपर ये कहानी बताई गई है। हम आत्माएं ही कुंभकर्ण की भांति अज्ञान निंद्रा में सोई हुई थीं। परमात्मा ने आकर के हमें जगाया है तो हमारे ही बुराइयों का अंत कराया है। जो दिखाया है कि कुंभकर्ण का बेटा अर्थात बुराई ही नहीं लेकिन बुराई का वंश, परमात्मा उस वंश सहित सभी विकारों को समाप्त करते हैं, इस संसार को बुराइयों से मुक्त करते हैं, फिर से पुनः दैवी सृष्टि की स्थापना करते हैं। इन्हीं सब बातों का सूचक है, प्रतीक है महाराष्ट्र में स्थित यह भीमा शंकर ज्योतिर्लिंग। अगला ज्योतिर्लिंग है तमिलनाडु में स्थित रामेश्वर ज्योतिर्लिंग। इसके पीछे की कथा रामायण से जुड़ी हुई है। कहते हैं श्री राम जब रावण पर विजय प्राप्त करने के लिए समुद्र लांघने के लिए मंत्रणा कर रहे थे तो मंत्रणा करते करते उन्हें प्यास लगी और उन्होंने पानी मांगा। जैसे ही वानर सेना ने उन्हें पानी लाकर दिया और वो पीने लगे, तभी उनके अंतर से आवाज़ आई कि बिना अपने इष्ट को याद किए मैं पानी कैसे पी सकता हूँ। तो उन्होंने वहीं एक लिंग का निर्माण किया और उस लिंग को पूजा करने के लिए सभी को प्रेरित किया। सभी ने मिलकर के उस लिंग की पूजा की।
और उस तपस्या के फलस्वरूप परमात्मा प्रकट हुए, जो कि राम के भी ईश्वर रामेश्वर कहलाए। उन्होंने श्री राम को अजय होने का सर्वशक्तियों का वरदान दिया और साथ-साथ ये आश्वासन भी दिया कि वो अवश्य ही इस समुद्र को लांघ करके लंका पहुंच करके सीता को रावण की कैद से मुक्त करा पाएंगे। इस पूरी कहानी के पीछे एक बात तो हमें स्पष्ट होती है कि परमात्मा देवताओं से भी ऊंचे हैं। देवताएं जैसे कि श्री राम, श्री कृष्ण, इन्होंने भी विजय प्राप्त करने के लिए, शक्तियां प्राप्त करने के लिए परमात्मा शिव को ही पुकारा। जैसे रामेश्वरम में श्री राम ने, गोपेश्वरम में श्री कृष्ण ने। तो इसलिए परमात्मा देवता नहीं, लेकिन देवताओं के भी इष्ट, देवताओं से भी ऊंचे हैं। हम सब आत्माओं को हमारे अंदर के पांच विकार, जिन्होंने आत्मा रूपी सीता को अपने कैद में बांधा हुआ है, उससे मुक्त कराने के लिए परमात्मा हमें शक्तियों का वरदान देते हैं। इस भवसागर को पार कराने के लिए परमात्मा हमें मुक्ति और जीवन मुक्ति का ज्ञान देते हैं और इसीलिए परमात्मा रामेश्वर के रूप से जाने जाते हैं। अगला ज्योतिर्लिंग है गुजरात में स्थित नागेश्वर ज्योतिर्लिंग। इस ज्योतिर्लिंग के पीछे की कथा कुछ इस प्रकार से है कि एक बार एक दैत्य होता है जिसका नाम है दारुक और उसकी पत्नी का नाम होता है दारुका। दारुका माँ पार्वती की भक्त होती है और उनकी आराधना करती है, जिसके कारण माँ पार्वती दारुका पर प्रसन्न रहती हैं। लेकिन वही राक्षस दारुक वहाँ आसपास रहने वाले लोगों को बहुत पीड़ित करता है और उन सभी को बंदी बना करके उनको कारागार में डाल देता है, जिसमें शिव भक्त होता है सुप्रिय। जेल में जाने के बाद भी, कारावास में भी सुप्रिय अन्य सभी मनुष्यों को प्रेरित करता है कि सभी परमात्मा शिव की भक्ति करें। वो वहाँ पर एक शिवलिंग का निर्माण कर कर ओम नमः शिवाय का जाप स्वयं भी करता है और सबसे करवाता है। जब ये बात राक्षस दारुक को पता चलती है तो वो दैत्य उस शिवलिंग को तोड़ने के लिए वहाँ पहुँचता है और सुप्रिय पर प्रहार करता है। तभी भक्तवत्सल परमात्मा वहाँ प्रकट होते हैं और दारुक सहित पूरी दैत्य की सेना को परास्त करते हैं और उन सभी शिव भक्तों को उस जेल से, उस कारावास से मुक्त कराते हैं।
लेकिन दारुका, जो कि उस दैत्य की पत्नी होती है और माँ पार्वती की भक्त होती है, वो माँ पार्वती का आवाहन करती है और वो अपने कुल की रक्षा के लिए माँ पार्वती से याचना करती है। इस पर माँ पार्वती परमात्मा शिव से कहती हैं कि यदि धर्म का पालन करते हुए दैत्य भी उस स्थान पर रहें तो उसमें परमात्मा शिव अपना आशीर्वाद प्रदान करें। और इस कारण से परमात्मा कहते हैं कि इस स्थान पर चारों ही वर्ण, नर, नारी, यहाँ तक कि दैत्य भी धर्म का पालन करते हुए रह सकते हैं। और इसी प्रकार से वो शिवलिंग नागेश्वर के रूप में स्थापित होता है। तो क्योंकि माँ पार्वती का आशीष भी वहाँ पे प्राप्त हुआ, इसलिए ये एक शक्तिपीठ भी है और जहाँ पे माँ पार्वती की पूजा नागेश्वरी रूप से की जाती है। इस कथा से हमें ये पता चलता है कि जब जब भक्तों के ऊपर या ये कहें जो परमात्मा को दिल से याद करते हैं और जहाँ भी याद करते हैं, वहीं पर परमात्मा उनकी रक्षा करने के लिए हमेशा प्रस्तुत हो जाते हैं। नाग ईश्वर अर्थात जो विषैले नागों पर हमें विजय प्राप्त कराए। यहाँ नाग कोई सर्प नहीं, लेकिन हमारे जीवन में विष भरने वाले पांच विकार हैं, जिन्हें हम सभी जानते हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार। परमात्मा न केवल इन विकारों से, लेकिन इन विकारों के हर एक रूप से हमें मुक्ति प्रदान करते हैं, अर्थात हमारे अंदर के आसुरी विकारों को, आसुरी प्रवृत्तियों को समाप्त करते हैं, जिस कारण से परमात्मा को नागेश्वर कहा जाता है। और परमात्मा हमें धर्म के मार्ग पर स्थापित करते हैं, धर्म के मार्ग पर चलाते हैं। यदि हम परमात्मा की श्रीमत पर, धर्म के मार्ग पर चलते रहेंगे तो सदा ही परमात्मा का आशीर्वाद हम प्राप्त करते रहेंगे। अब चलते हैं काशी में स्थित काशी विश्वनाथ मंदिर की ओर। विश्वनाथ अर्थात सारे विश्व का मालिक, जिसमें न केवल मनुष्य आत्माएं लेकिन जल, थल, पृथ्वी, वनस्पति, वायु, सभी पशु पक्षी सब समा जाते हैं। परमात्मा इन सभी के मालिक अर्थात नाथ हैं, इसीलिए उनको विश्वनाथ कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जब परमात्मा को नई सृष्टि रचने का संकल्प आया तो परमात्मा ने पुरुष और प्रकृति का निर्माण किया और दोनों से कहा कि आप तपस्या करके अपने तपस्या के फलस्वरूप इस सृष्टि को आगे बढ़ाएं।
और उनको तपस्या करने के लिए परमात्मा ने एक पूरी नगरी का निर्माण किया जो कि काशी कहलाई। ऐसा कहते हैं पृथ्वी लोक से लेकर के आकाश लोक तक पूरे में ही ये नगरी फैली हुई थी और पुरुष ने इस नगरी में बैठ करके परमात्मा की आराधना और तपस्या की, जिसके फलस्वरूप वहाँ पर एक नदी का निर्माण हुआ और वो नदी धीरे धीरे फैलते फैलते सागर का रूप ले लेती है, जिस सागर में स्वयं विष्णु अपने लक्ष्मी स्वरूपा धर्मपत्नी के साथ रहने लगते हैं और उनकी नाभि से ब्रह्मा निकलते हैं। फिर ब्रह्मा ब्राह्मणों को रचते हैं और उसके बाद सभी मनुष्यों को उस पुण्य का फल मिल सके तो वो काशी नगरी को स्वयं परमात्मा इस धरती पर स्थापित कर देते हैं। इसीलिए परमात्मा विश्वनाथ कहलाते हैं, क्योंकि उन्हीं की प्रेरणा से ये सारी सृष्टि का निर्माण हुआ। और ऐसा कहा जाता है कि जो भी इस विश्वनाथ मंदिर में विश्वनाथ के दर्शन करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, उनको अपने कर्मों के चक्र से मुक्ति मिल जाती है। वास्तव में निराकार परमात्मा कल्प के अंत में आकर के हम सभी आत्माओं को पुनः ज्ञान देते हैं। इसीलिए परमात्मा ज्ञान सागर, और जिसको वो ज्ञान देते हैं वो ज्ञान नदियां बन जाती हैं। धीरे धीरे ये ज्ञान ज्ञान नदियों में समाने लगता है और इस ज्ञान अर्थात इस बेहद की तपस्या से, परमात्मा से योग लगाने से ही हम आत्माएं इस नई दुनिया का आरंभ कर पाती हैं। वो नई दुनिया जहां हम सभी आत्माएं अपने मूल स्वरूप में अर्थात गुणों के स्वरूप में विकारों से मुक्त अर्थात विष्णु स्वरूप में रहती हैं। इसी प्रकार से हमारी तपस्या से सारा विश्व ही पवित्र बन जाता है और इसलिए परमात्मा को विश्वनाथ कहा जाता है, क्योंकि उन्हीं की प्रेरणा से हम सभी आत्माएं भी अपने कर्म के हिसाब किताब से छूट पाती हैं और पूरे विश्व को पवित्र स्वर्ग बना पाती हैं। अगला ज्योतिर्लिंग है नासिक में गोदावरी नदी के तट पर स्थित त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग। ऐसा कहा जाता है कि एक समय बहुत भीषण अकाल हो गया था। तब ऋषि गौतम और उनकी धर्मपत्नी अहिल्या ने वरुण देव की तपस्या करके उन्हें प्रसन्न किया। वरुण देव ने प्रकट होकर के एक ऐसे कुंड का निर्माण किया जो कुंड हमेशा पानी से भरा रहे। इस कुंड के जल का लाभ न केवल ऋषि गौतम लेकिन वहाँ के सभी ऋषि मुनि मनुष्य यहाँ तक कि पशु पक्षी भी लेते थे और इस सब का श्रेय, इन सब का पुण्य जाता था ऋषि गौतम के पास, जिससे उनकी प्रतिष्ठा बढ़ने लगी।
इससे ईर्ष्या होकर के जो भी ऋषि मुनि थे उन्होंने एक षड्यंत्र रचा और ऋषि गौतम को वहां से बाहर निकालने के लिए उन पर गौ हत्या का आरोप लगा दिया। इस आरोप से मुक्ति पाने के लिए और फिर से उस स्थान को पवित्र करने के लिए ऋषि गौतम वहां से दूर जाकर के एक पर्वत पर बस गए और वहां अपनी धर्मपत्नी अहिल्या के साथ एक शिवलिंग का निर्माण करके उनकी तपस्या करने लगे। उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर निराकार परमात्मा ने उन्हें अपने स्वरूप के दर्शन दिए और उनसे वरदान मांगने को कहा। उस वरदान के फलस्वरूप ऋषि गौतम ने मांगा कि परमात्मा स्वयं उस शिवलिंग में स्थापित हो जाएं और वहां पर देवी गंगा का आवाहन करें। उनको उनकी तपस्या का फल देते हुए देवी गंगा वहां पे प्रकट हुई, जो आज गौतमी या गोदावरी के नाम से जानी जाती है और वो शिवलिंग त्र्यंबकेश्वर के नाम से मशहूर है। इस त्र्यंबकेश्वर शिवलिंग के अंदर हम तीन आकृतियां देख पाते हैं जो ब्रह्मा, विष्णु और शंकर का प्रतीक है। इस कथा के पीछे यही रहस्य है कि निराकार परमात्मा हम आत्माओं को ज्ञान की धारा में स्नान करा करके हमें हमारे जाने अनजाने किए हुए सभी पापों से मुक्त करते हैं। परमात्मा जो तीनों कर्तव्य करने वाले हैं, अर्थात नई सत्युगी सृष्टि की स्थापना, पुरानी कलयुगी सृष्टि का विनाश और स्थापित की हुई नई सतयुगी सृष्टि की पालना, ये तीनों ही कर्तव्य करने के कारण परमात्मा को हम त्र्यंबकेश्वर भी कह सकते हैं। अगला ज्योतिर्लिंग है उत्तराखंड के हिमालय चोटी पर स्थित केदारनाथ मंदिर। केदारनाथ मंदिर तक पहुंचने के लिए गंगोत्री यमुनोत्री को पार करना होता है और ये हिंदू धर्म के जो नॉर्थ के उत्तर भारत के चार धाम हैं उसमें से प्रमुख माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि विष्णु के दो रूप नर और नारायण ने इसी मंदिर में बैठकर के तपस्या की, शिवलिंग स्थापित किया जिसका नाम केदारनाथ पड़ा। तो उसके बाद एक और कथा में कहा जाता है कि महाभारत के युद्ध के बाद पांडवों ने अपने ही कुल की हत्या, अपने ही कुल का नाश करने के पाप से मुक्ति प्राप्त करने के लिए हिमालय पर्वत पर जाकर के तपस्या की और उन्होंने शिव को प्रसन्न करने का प्रयास किया, लेकिन परमात्मा शिव उस समय उनकी उस तपस्या से प्रसन्न नहीं हुए, इसलिए उन्होंने उन्हें अपने मूल रूप में दर्शन नहीं दिए, लेकिन एक बैल के रूप में दर्शन दिए।
लेकिन भीम उस बैल के रूप में आए हुए परमात्मा शिव को पहचान लेते हैं और उनको पकड़ने के लिए उनकी तरफ जाते हैं, लेकिन वो केवल उनकी पूंछ ही पकड़ पाते हैं और तब तक परमात्मा शिव धरती के अंदर समाने लगते हैं। लेकिन क्योंकि भीम ने उनको पूंछ के द्वारा पकड़ लिया, इसलिए पांच स्थानों से वो धरती के ऊपर से प्रकट होते हैं। उस बैल का कुब्बड़ केदारनाथ, उस बैल का मुख रुद्रनाथ, उस बैल के हाथ तुंगनाथ, उस बैल का पेट मध्यमेश्वर और उस बैल के बाल कल्पेश्वर के रूप में ये पंच केदार मंदिर स्थापित किए गए। यदि हम इसके पीछे का रहस्य जानें तो हमें स्पष्ट होता है कि हम आत्माएं ही सतयुग में विष्णु कुल की आत्माएं हैं। हम सभी कहते हैं हम देवताओं के वंशज हैं, अर्थात विष्णु के वंशज हैं। वो विष्णु जो कभी नारायण थे, लेकिन आज कलयुग में साधारण मनुष्य अर्थात नर हो चुके हैं। और हम ही नर ऐसी करनी सीखते हैं परमात्मा के द्वारा जो हम फिर से नारायण पद को अर्थात विष्णु कुल को प्राप्त कर सकते हैं। तो नर को पुनः नारायण बनाने वाले हैं निराकार परमात्मा शिव, जिनकी यादगार है ये केदारनाथ मंदिर। लेकिन जब निराकार परमात्मा शिव अवतरित होते हैं तो वो एक साधारण तन का माध्यम लेते हैं, जिसको कि इस बैल या नंदी के रूप में हम सभी जानते हैं। नंदी अर्थात बूढ़ा बैल, ये उस बूढ़े तन का प्रतीक है जिसके अंदर परमात्मा आते हैं। और जो परमात्मा से प्रीत बुद्धि है वो परमात्मा को इस वेश में आए हुए भी पहचान लेते हैं, जो दिखाया कि पांडवों ने पहचान लिया। और जो गायन है कि अगर हम गाय की या बैल की पूंछ भी पकड़ लें तो भी हम भवसागर से पार हो जाएंगे। अर्थात अगर परमात्मा द्वारा दिया हुआ ज्ञान थोड़ा भी हमारे कानों में पड़ता है, थोड़ा भी हम उस पर चलते हैं, तो भी हम इस भवसागर को पार कर लेते हैं। तो ज्ञान देने आए हुए परमात्मा को उनके साकार माध्यम में पहचान करके परमात्मा को प्रसन्न करना, ये है इस केदारनाथ का सूचक। अंतिम ज्योतिर्लिंगम की ओर बढ़ते हैं, जो कि औरंगाबाद के पास महाराष्ट्र में स्थित घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग है। घृष्णेश्वर अर्थात दया का सागर। ऐसा कहा जाता है कि एक शिव भक्त था सुधराम और उनकी धर्मपत्नी थी सुदेहा।
लंबे समय से ये परमात्मा की आराधना कर रहे थे, लेकिन इनको कोई संतान नहीं थी। संतान प्राप्ति के लिए सुदेहा ने अपने पति से कहा कि वो उसकी ही छोटी बहन ग्रुष्मा से विवाह कर ले। इस प्रस्ताव को स्वीकार करते हुए उसने उसकी धर्मपत्नी की छोटी बहन से विवाह कर लिया और उस विवाह के फलस्वरूप उनको एक पुत्र की प्राप्ति हुई। लेकिन जैसे ही वो पुत्र प्राप्त हुआ, धीरे-धीरे करके वो पुत्र बढ़ने लगा और उनके परिवार में खुशहाली आने लगी, जिस कारण से सुदेहा के मन में संकल्प आया कि ये बच्चा तो मेरा नहीं, ये सारी खुशियाँ भी मेरी नहीं। ईर्ष्यावश उसने उस पुत्र को मार करके उसकी लाश को बगल में बह रही एक नदी में डाल दिया। लेकिन ग्रुष्मा और उनका पति दोनों ही शिव भक्त थे। उन्होंने कुछ ना करके सीधा परमात्मा शिव को ही याद किया और शिवलिंग स्थापित करके शिव की पूजा करनी शुरू की। जब परमात्मा उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर के प्रकट हुए तो उन्होंने बताया कि ये कार्य खुद उस मनुष्य की पत्नी सुदेहा ने ही किया था और उन्होंने कहा कि यदि वो चाहें तो वो उसको उसका दंड दे सकते हैं। लेकिन उस समय पर दया भाव में आकर के ग्रुष्मा और उनके पति दोनों ने उसको उस पाप से मुक्त करने के लिए आग्रह किया। इसीलिए परमात्मा जो दया का सागर है, उन्होंने अपना घृष्णेश्वर रूप धारण करके उस शिवलिंग के अंदर ही अपनी शक्ति को स्थापित किया, जिस कारण से उसका नाम घृष्णेश्वर पड़ गया। हम सभी जानते हैं कि हम कितनी ही गलतियां करते रहते हैं, लेकिन एक तो परमात्मा हम सभी आत्माओं का पिता है और दूसरा वो क्षमा और दया का सागर है। इसलिए परमात्मा हमारी सभी गलतियों को जानते हुए भी हम सुधरने का, अपने आप को पापों से रहित करके फिर से महान आत्मा, पुण्य आत्मा, देव आत्मा बनाने का अवसर प्रदान करते हैं। यही अवसर प्रदान करने के लिए वो दया का सागर, क्षमा का सागर फिर से अवतरित हुआ है इस धरती पर। वो आकर के हमें संदेश दे रहे हैं कि जो हुआ सो हुआ, लेकिन अब हम अपने आप को पहचान करके अपने किए हुए पापों को योग की अग्नि में, तपस्या में भस्म कर सकते हैं और फिर से अपने आप को पुण्य आत्मा बना करके अपने देवत्व को प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए इस महाशिवरात्रि पर हम सभी ये लक्ष्य रखें कि न केवल शिव की महिमा सुनेंगे, जानेंगे, लेकिन जो कर्तव्य परमात्मा समय प्रति समय इस पृथ्वी लोक पर आकर के करते रहे हैं, उस कर्तव्य में हम भी सहभागी बनेंगे। हम भी परमात्मा की श्रीमत पर चल कर के इस घोर अंधियारी कलयुगी रात्रि को फिर से सतयुगी सवेरे में परिवर्तित करने के लिए परमात्मा से योग लगाएंगे। ओम शांति।
आज हमने जाना परमात्मा के भिन्न भिन्न ज्योतिर्लिंग, उनके पीछे के रहस्य और उनसे जुड़े परमात्मा के विभिन्न कर्तव्यों के बारे में। आशा करते हैं अब परमात्मा शिव के साथ जुड़ना मुश्किल नहीं, परंतु सहज और सरल रहेगा। कल हम सभी जानेंगे परमात्मा अपना कार्य किससे, कैसे और किसके द्वारा कराते हैं। तब तक के लिए जुड़े रहिए। ओम शांति।
नाम तेरा है शिव सबसे सुंदर तू ही, तुमसे बढ़कर जगत में कहीं कुछ नहीं। तू रचयिता नियामक भी निरंकार है, तू ही सृष्टा है साक्षी पालनहार है। तू परमात्मा जग का आधार है, शिव ज्योति अलौकिक निराकार है।